बहगवान की कृपा किसको किसोम्र में हो जाए ये कहना मनुष्य के लिए संभव है गुस्वामी जी ने भी इसकी व्याख्या अपने चौपाई के माध्यम से कुछ इस तरह से की है सोई जान जेहुदेव जनाई जाना ही तुम ही तुम ही होई जाए जिसका सीधार्थ है कि इश्वर की महिमा वही जान सकता है जिसे इश्वर खुद ही उसका बोध करवा दे इश्वर के प्रती अनुराग भी बिना इश्वरी कृपा के संभव नहीं है ऐसा ही कुछ चमतकारिक प्रभाव देखता है तरुनाई से की सोरा वस्था में प्रवेस करने वाली पलक मिश्रा जिसे अब भक्त जन्श्रद्धा पलक की सोरी के नाम से संभोधित करने लगे है रिवा के वाड नमबर एक उस्पराज नगर के निवासी पत्रकार मनेश मिश्रा की बती जी पलक का स्रीमत भागवत और गीता के प्रती बढ़ता रुजान अब उन्हें व्यास कदी तक लियाया है अपने 15 वर्स की आयू में उन्होंने श्रीमत भागवत कथा के प्रावचनों की सुरूआत कर दी है भक्तमीरा स्वरूपा पलक की सोरी की अमरत्वानी से स्रीमत भागवत कथा का अमरतपान कर श्रधालों कदगद हो जाते हैं आए सुनते हैं पलक मिश्रा से पलक किशोरी बनने की कहानी उन्हीं के जुबानी जैसे भूगो गुड़ खाय स्वाद कावे मेरी मन में आखरे हम ऐसे नसके जो द्वार हमारे आ नसके आखर की चोरी कर नसके मुरली की कान सुना नसके आखरे हम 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 आखरे ह श्रीमत भागवत कथा होने वाली है 2nd April से आपको भागवत कथा का वाचन करती है कहां से ये प्रेणा मिली इस उम्र में जब लोग पश्चमी शभता आज तरब जादा तर देखते हैं कोई यूटी तरब जा रहा है कोई फेलमी दुनिया में जा कहां से ये प्रेणा मिली आपको और क्या करना चाहती है इस शेटर में देखिए पहले से कोई decided नहीं था कि भागवत कथा का वाचन होगा बिल्कुल कोई planning नहीं थी ना किसी ने सोचा था मेरा पहले से aim decided था IFS होगा क्योंकि भगवदीता में क्रिश्ण जी ने कर्मों को मेंन फोकस दिया और ऐसे कर्मों को जिन से दूसरों का भी भला हो सिर्फ अपने लिए मत रहो दूसरों के लिए भी रहो वरना केवाल अपने लिए रहोगे तुम में पशो में फर्क क्या है तो मेरा aim decided था civil servant as a IFS officer Indian foreign service पर उसके बाद सतना में एक program हुआ अचानक से हुआ कोई planning नहीं थी फिर वो सबको इतना अच्छा लगा कि सबने कहा कि आप अगर इस शेत्र में आपका रुझान है तो आप जा सकती है तो फिर उसके बाद मुझे थोड़ा लगा कि सेवा तो ऐसे भी हो सकती है सेवा इस कारे से भी हो सकती है फर्क बस इतना है उसमें हम physically सेवा करेंगे और ऐसे मन की सेवा हो सकती है जो मन के जितने doubts होते हैं लोगों के इतना परिशानिया है आजकल सब परिशान है स्ट्रेस इतना बढ़ गया है तो ऐसी कुछ बाते कहके जो स्ट्रेस रिलीविंग हो सुनने में अच्छी लगे ये भी सेवा ही एक तरह से हुई तो मैंने फिर सोचा कि ये भी अच्छा शेत्र है as a profession अनुभूती ये होती है कि सामने कोई नहीं है सिर्फ कृष्ण जी है मैं हूँ मैं उन्हीं से उनकी बाते कर रहे है देखे भागवत मतलब होता है कि हम भगवान के बारे में बताकर उनका जो behavior है क्या सोचते हैं क्या करते हैं स्वभाव कैसा है ये सब बताकर हम सुनने वाले को भगवान से प्रेम करा दे में लक्ष ये होता है जैसे लोग कहते हैं कि भागवत मृत्यू का डर खतम करती है ऐसे ही डर खतम करती है जब हमें भगवान से प्रेम हो जाएगा अपने आप डर खतम हो जाए क्यों क्योंकि हमें उन्हीं के पास जाना है और भगवान कृष्ण के बारे में जो एक बास जान लेता है अच्छे से जान लेता है वो फिर उन ही में कह लीजे उनकी लीला ऐसी होती है कि वो फिर उसके अलावा और कुछ उसे अच्छा ही नहीं देखिए ग्यान तो असी में थे वो तो जितना पढ़ोगे उतना अच्छा है जितने नहीं नहीं गरंथ आएंगे सबको पढ़ना चाहिए तो मेरा में फोकस अभी भगवत गीता और शीमत भागवत में है सबसे पहली चीज़ जो लोगों की टेंशन की जड़ है वो है फोन आप जितना हो सके सोशल मीडिया से दूर रहेंगे तो आपके जीवन में कोई परिशानी नहीं होगी क्योंकि I'm in within that age group तो मैंने अपने दोस्तों को देखा है वो सब सिर्फ सोशल मीडिया के कारण बहुत अच्छे अच्छे लोग जो पढ़ाई में बहुत अच्छे थे अब वो उतने अच्छे नहीं रहे तो आप जितना हो सके इस फोन से थोड़ी दूरी बना के रखें मैं यह नहीं कहती कि फोन छोड़ दें आप चाहें तो बहुत अच्छा सद्वियोग भी हो सकता है क्योंकि आज कल क्या है जो फोन में नहीं मिलता उससे बहुत अच्छी राह भी हो सकती है पर राह बिगड भी सकती है यह sense of morality इंसान में होनी चाहिए जो use कर रहा है तो उससे यही प्रात्ना रहेगी कि आप मैं तो माता पिता लोग से कहती हूँ कि आप बच्पन में बच्चे को श्री कृष्णे से जोड़ दीजे उनके बहुत सारे कार्टून्स वगएरा है उनकी मुवीज है वो किसी तरह उनके टच में रहेंगे तो अपने आप सही रास्ते पर चाहिए मेरे बारे में मुझसे जाद अच्छे से हो जानते है मेरे लिए क्या सही है ये मुझसे जाद अच्छे से हो जानते है ये विश्वास जिसके मन में होता है भवान उसकी रक्षा करते हैं I am saying this as per my personal experience